हमारे सबी दर्शकों को धंतेरस की बहुत बहुत शुपकामना है नमस्कार स्वागत है आपका इटीना स्वदेश पर आप देख रहे हैं अगले आधे घंटे में हम आपको बताएंगे ग्लोबल बाजारों से क्या संकेत निकल कर आ रहे है उसी के साथ खबरो वाले शेर्स कौन से है कई सारे नतीजे कल मार्केट आवर्स के बाद आए उस पर भी हम रिसर्च लेकर आएंगे और इसी के साथ हमारे साथ कुछ दिगज महमान भी जुडेंगे जो आपको ट्रेडिंग आइडियास देंगे एक्विटी और कमोडिटी मारकेट में सबसे पहले गिफ्ट निफ्टी की बात करें तो यहां पर भी आज सुबह तेजी दिखी है याद रखे पिछला हफ़ता काफी कमजोर था भारतिय बाजारों के लिए कल के ट्रेडिंग सेशन में तेजी दिखी और आज भी वो कंटिन्यू होती हुई नजर आ सकती है बाजारों की बात करें तो यहां पर भी अच्छे संकेट निकल कर आ रहे है जैपनीज मारकेट में आधे परसेंट से ज्यादा की तेजी है प्राटीन मारकेट की बात करें तो थोड़ी सी नर्मी है लेकिन हैंग्षैंग मारकेट 160 अंकों की तेजी के साथ 0.6% की तेजी यहां पर भी दिखी है तो एशियाई बाजारों के संकेत भी ठीक ठाक है और हमारे भारतिय बाजारों की बात करें तो यहां पर भी positive opening के संकेत निकल कर आ रहे है लेकिन अमेरिकी बाजारों से संकेत कैसे निकले कमोडिटी मारकेट में क्या action है सबी details के साथ अब हमारे साथ अभिशेख चुट चुके है अभिशेख गुड मॉनिंग बताए कैसे संकेत है अमेरिकी और यॉरोपियन बाजारों से और कच्चे तेल में भी भारी गिरावट फिर से एक बार overnight दिखी है अशेशा गुड मॉनिंग और आपको धन तेरस की धन त्रेयोदिशी की अधेर सारी शुब कामना है ग्लोबल संकेत आज ठीक है हाला कि अगर हम गिफ्ट निफ्टी को देखेंगे तो थोड़े दिर पहले मैं देख रहा था कि 50 संक ओपर था लेकिन गिफ्ट निफ्टी अब अपने गेंस को एक तरह से गमा चुका है और फ्लैट कारोबार और 24,355 के आसपास अभी भी स्ट्रिंथ का इंतिजार है और वह स्ट्रिंथ तब लोटेगी जब 24,600 फिर 24,800 निफ्टी पार कर लेगा लेकिन अमेरिकी बाजारों के गरआ हमाद करें तो कल वहाँ पर हमने डाु में नेस्डिक में सन्पी में 3-0 के 3-0 इंडेक्स में तीजी देखी और ये काफी दिनों के बाद हुआ ऐसा डाउ जो उसमें पांस दिनों की लगातार गिरावट पर ब्रेक लगी कल और कल हमने देखा कि 273 रंग के चड़के डाउ बंद हुआ S&P 500 में हलकिसी तीजी रही नेस्डेक की बात करें तो नेस्डेक में करीब प्रिविश 14% के आसपास की तीजी रही नेस्डेक में लगातार ये आठवा दिन है जब बाजार मजबूत हुए है क्योंकि टेकनोलोजी कंपरीज के नतीजों का सपोर्ट मिल रहा है हलांकि अगर हम बाजारों में तीजी के पीछे की वज़ों की बात करें तो कुरूड में जो गिरावट आ रही है उससे कहिंजिए अमेरिकी वाजारों को भी सपोर्ट मिला है क्योंकि इस्राइल ने ईरान के जो ऑईल इंफ्रा है न summarize है हम्ला नहीं किया है उसके चलते सप्लाई में किसी तरस के disruption की आशनका नहीं है और ये चीजे वाजारों को पसंद आई है globally हम कहेंगे भारती वाजारों में भी कल हमने उसके चलते ही strength देखी थी और वही इस्तिती हमने अमरिका में भी कल देखी है अगर हम after market के पुछ नतीजों की बात करें तो food motor के नतीजे आये थे और share करीब 6% तूटा है क्योंकि पहले जो उन्होंने guidance दिया था अब guidance को नों रिवाइस किया है और जो band दिया था उसके lower end पे वो guidance लेकिया है उसके चलते हमने share को तूटते वे दिखा आगे आज की बात रहें तो job opening के आँख़़ों पर नज़र रहेगी labor turnover के आँख़़ों पर नज़र रहेगी technology companies के नतीजों का बाजार को इंतिजार है आज बाजार बंद होने के बाद अमेरिका में alphabet के नतीजे आएंगे और कल मेटा के और Microsoft के नतीजों पर नज़र रहेगी और परसों Apple के नतीजे आएंगे STI बाज़र उसके हम संकेतों की बात करें तो आप देखेंगे गिफ्ट निफ्टी बिलकुल सपाट है अब यह 40-50 संके गेंस थे उसको गवाँ चुका है लेकिन जपान के बाजार में लगातार दूसरे दिन आज हम तेजी देख रहे हैं और उसकी वज़ज़ यह है कि येन वीक हो रहा है उनकी जो करेंसी है येन में वीकनेस की वज़ज़ यह है कि वहाँ पर पॉलिटिकल अंसर रटेंटी है और चुकिए एक्सपोर्ट ओरेंटेड कंपनी है जपान इसके चलते येन के वीकनेस का फायदा भी मिलता है जपान के बाजार को लगाता दूसरे दिन महाँ पर तेजी है होंग कॉंग में चाइना में आज हम तेजी देख रहे हैं और होंग काम में करीब डेड़ परसंट के आसपास के तेजी है चीन के बाजार की बात करें करीब करीब आधे परसंट के आसपास के तीज़ी और कोस्पी में एक तरह से हम नर्मी वाला आज सत्र देख रहे हैं अगर हम अन्य संकेतों की बात करें तो निशी तोर पर कुरूड जैसा कि आपता भी रही थी की बहुत तीज़ी से गिरा है कल की ग्रावट की बाद आज हाला की उतनी ग्रावट नहीं है लेकिन फिर भी बातर डॉलर के नीचे के भाव है एक रींज में ही कच्छे तेल में हमने उसके बाद कारवार होते हुए देखा है बिटकॉइन एक और फैक्टर है जून के बाद पहली बार सद्टर हजार डॉलर का आ себला बिटकॉइन ने पार किया है तो आज जो अगर हम कहें तो संकेट हें अमेरिका से शंकेट ठीक है एशिया से संकेट ठीक है है और हम क्रूड की बात करें तो क्रूड जितना कम रहे हैं थोड़े से रेंज में nord को ऐसे रेंज में को मिला नहीं है और ये एक चिंता की बाद जरूर निश्य तोर पर बनी हुई है बाजारों के संकेट ठीक ठाक है हमारे लिए भी करीब पाच अंकों की तेजी अभी दिख रही है पॉजिटिव ओपनिंग के संकेट और एशियाई बाजारों से भी अच्छे संकेट आज सुबह निकल कर आ रहे है ब्रेंट क्रूर और सोने पर इन पटिकुलर फोकस रहेगा धनतेरस है तो डोमेस्टिक मार्केट की भी डिमांड बढ़ती हुई नजर आ सकती है और कच्छे तेल में पिछले दो दिनों से अक्शन दिखा है FIIs और DIs का अक्शन कैसा रहा उस पर भी नजर डाल लेते है Foreign Institutional Investors ने कल फिर एक बार बिकवाली की करीब 3230 करोड की बिकवाली कल के ट्रेडिंग सेशन में दिखी और उक्टोबर में अब तक FIIs ने एक लाग करोड से ज्यादा की बिकवाली की है DIs की खरिदारी फिर एक बार दिखी करीब 1400 करोड की खरिदारी DIs ने कल के ट्रेडिंग सेशन में की Index Futures में 2700 करोड की खरिदारी दिखी Index Options में 37,000 करोड की Stock Futures की बात करें तो 3300 करोड की खरिदारी वही Stock Options में 515 करोड की खरिदारी कल के ट्रेडिंग सेशन में दिखी लेकिन आज बाजार पर क्या रणनीती रखनी चाहिए ये बताने के लिए हमारे साथ Angel One के राजेश भोसले जुट चुके है राजे शुक्रिया समय निकाल कर E.T.N.A. स्वदेश के साथ जुडने के लिए पिछले हफ्तों की कमजोरी के बाद कल अच्छा दिन रहा आज सपार्ट से पॉजिटिव ओपनिंग के संकेत निकल कर आ रहे है Index Level पर क्या रणनीती बनानी चाहिए और कौन से लेविल्स पर हमारे दर्शकों के नज़र रखनी चाहिए अब भी लेवल्स के बारे में बात करो तो 24 जोसों के पास एक अच्छा का सा immediate support रहेगा followed by 24,100 on the high side अगर आप देखे तो कल हमने 24,500 के अज़ पास एक resistance फिल किया था तो 24,500 एक crucial resistance रहेगा followed by 24,600 तो market एक range में रहेगा नीचे के लेवल्स पे buy करते रहे है इसमें काफी अच्छे momentum था, post काफी अच्छे results के बाद तो thematic moves पे focus किज़े जैसे-जैसे result आता है जैसे-जैसे हम अधिवाली के नजदीक आते तो वैसे-वैसे stops पे focus करते रहे वहाँ पे outperforming opportunities मिलेगी आज जो दो counters मुझे अच्छे लग रहे है वह मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ मेरा जो पहला recommendation है वो है IT में से विप्रो IT space को अगर वो overall देखे, तो जिस तरीके का nifty में weakness आय था उतना weakness IT space या IT index में आमें देखने को नहीं मिला था similarly अगर आप विप्रो का चार्ट देखे विप्रो एक one of the outperformers रहा है recently और एक range में से बाहर आते हुए हमने कल के सत्र में देखा था विप्रो में यहाँ पे काफी आचा volume और long formation देखनों को मिले है expected है विप्रो यहाँ से 575 तक move कर सकता है एक छोटा stop loss रहेगा 548 का तो 548 के stop loss से 575 का target रहेगा विप्रो के लिए मेरा जो दूसरा recommendation है वो है 40s पे 40s का अगर आप chart देखे तो continuously एक high top high bottom structure में trade कर रहा है कोई भी जो in between dip पा रहा है तो उस dip में 20 day moving average के आसपा support लेके bounce कर रहा है तो काफी एक strong counter है overall trend positive है तो 40s पे buy recommended है यहाँ से 40s जो है possibly 635 लेवर तक जा सकता है इसका जो stop loss रहेगा वो 59 का रहेगा पिछले हफ़ते की कमजोरी के बाद कल अच्छा action वहाँ पर दिखा PSU banking index पर आपकी क्या रहेगी और कोई stock specific ideas इसी index है अच्छा reversal आपने देखने को मिला है बहुत सारे जो key stocks है वो बहुत ही आहम स्थर से bounce back किये है तो PSU banks definitely कोई dip निलता है तो उसमें bind कर सकते है हमारा जो topic है PSU banks में से वो है bank of baroda recently अगर आप देखे तो जो fall आया था उसमें bank of baroda ने कोई major contribution नहीं दिया था तो bank of baroda में buy किया जा सकता है कोई भी dip आता है bank of baroda में जो buy करते रही है bank of baroda ने कल एक range breakout भी दिया था तो expect करो bank of baroda यहां से एक outperform कर सकता है दूसरा जो counter है वो है Indian bank Indian bank में भी काफी आच्छा traction हमें कल के 17 में देखने को मिला था अपना weekly 89 EMA पे support लिया था और वहां से bounce back किया है तो bank of baroda और Indian bank यह तो counter जो है मेरे radar पे है कोई भी dip मिलता है एक दो sessions में तो उस dip पे buy करने की रणनीती रहनी चाहिए बरोडा और Indian bank में अगर dip दिखता है तो खरिदारी के मौके बन सकते है राजे शुक्रिया समय निकाल कर रीटीना और स्वदेश के साथ जुढने के लिए आगे बढ़ते हैं शरद अब हमारे साथ studio में मौजूद है जो हमें बताएंगे खबरों के दम पर कौनसे stocks focus में रहेंगे और कई सारे नतीजे भी आये है सबसे पहले तो धंतेरस की बहुत बहुत शुपकामनाई शरत बताएं नतीजों के दम पर कौनसे stocks focus में रहेंगे बिल्कुल आपको भी धंतेरस की खुपकामनाई है और हमारे दर्शकों के लिए भी आज एक बहुत important दिन है और अफकोस इस दिन का जो एहमियत यही होता है कि कुछ एक अच्छा से शुरुवात हो कुछ एक purchase करें तो अफकोस जो सबसे पहला stock of course रहेगा मैं earnings से start करूँगा लेकिन earnings के बाद मैं अश्य शाहूँगा आपके धंतेरस related क्या theme stock से उस पे भी बात करेंगे सबसे पहले बात करें तो भारती अटेल के largely in-line set of numbers आये है और यहाँ पे देखा जए तो इंडियन business view है जो है आप कह सकते है कि stable आये अरपू जो होता है वो 10% बढ़ गया है sequentially 233 रूपीस का है आपको पैट दिख रहा होगा वहाँ पे थोड़ी एक exceptional loss आई अफरेका के business से इसलिए आपको जो आप screen में देख रहोंगे पैट वहाँ पे थोड़ी गिरावट ज़रूर आई है फेडरल बैंक की बात करें तो strong set of numbers आया है asset quality में भी improvement आया है और overall जिस तरह banking sector के numbers आ रहे है volatility बहुत है तो उस हिसाब से company के numbers अच्छे आए है पारदी फॉसफेट की बात करें तो अच्छी numbers देखने मिले है और जो कामकाजी मुनाफ है उसमें भी अच्छी उच्छाल आई है mix set of numbers देखने मिलेंगे IGL के यहाँ पर देखे तो volumes में strength आया है हालकि अगर दूसरे तिमाई के margins की बात करें तो वहाँ पर मार पड़ी है company को quest cop की बात करें तो mix set of numbers आया है overall higher other expenses और taxation issues के कारण जो एक company की bottom line numbers पर impact पड़ी है लेकिन बाजार को important commentary जो आज दुपहर को आएगी especially उनके टीमर जो प्रोसेस को लेके उस पे जादा focus रहेगा भारती एक्साकॉम की बात करें तो company जो है आप क्या सकते है घाटे से मुनाफे में आई है एक strength दिखने मिल सकता है stock में और यहाँ पे brokerages का भी जो है upgrades आ सकता है टाटा टेक की बात करें तो यहाँ पे कमजोर नतीजे देखने मिले है across parameters और EBITDA margin में भी 10 basis points का गिरावोट आए और आखिर में कलपात्र प्रोजेक्स के बारे बात करेंगी जहाँ पे number strong आए है और EBITDA में भी अलगबग 19% का year on year basis पे उच्छाल देखने मिला है बिल्कुल तो कई सारे stocks जो नतीजों के दम पर आज focus में रहेंगे और शरत खबरों वाले shares की तो हम बात करेंगे लेकिन सबसे पहले धंतेरस की शुपकामनाय को बेंगॉली में कैसे बोलते हैं वो पता है अशेशा मुझे भी नहीं पता धंतेरस को आप कैसे बोलते हैं जरूर कलकता में बच्पन मेरा गया है पर मेरी वाइफ भी बेंगॉली है लेकिन बहुत मुश्किल होता है उससे भी सीखने का कैसे निकलता है बट हाँ धंतेरस ही होगा मैंना खुद का बिंगॉली अब थोड़ा कम हो चुका है बट लेकिन दर्शग के लिए मैं कुछ स्टॉक्स तो लाया हूँ आज सब लोग बिजी होंगे सेकेंड आफ में कोई गाड़ी ले रहा होगा कोई जेलरी ले रहा होगा या क्विक कॉम इस सारे स्टॉक्स में थोड़ी मोमेंटम देखने मिल सकते हैं सेंटिमेंटल हो सकता है हाला कि उतना कुछ लॉंग टम कुछ नहीं होगा बट ओवरॉल इन स्टॉक्स पे भी जरूर रखिएगा आपकी नजर टूविला स्टॉक्स भी रहेगा फोकस में जो मैं जो है आज स्टॉक अब यहां पर जो है स्विगी जो है आप कह सकते हैं लगभग 1.4 बिलियन डॉलर जाने की 11,700 करोड तक का जो आई-पियो जो है यहां पर उनकी प्राइस बैंड जो है रिपोर्ट्स आ रही है आ गया है 371 तो 390 रुपीज पर शेर का है 6-8 नवेंबर तक जो है आ इंट्रस्टिंग डवलपमेंट आया है लोधा की जो फिलांट्रोफी फाउंडेशन है वह अब लगभग 20% स्टेक ओल्ड करने वाली है मैक्रोटेक डवलपर में यह एक टाइप से ट्रस्ट जैसा जो है होल्डिंग आ जाएगा इसमें डॉक्टर रेडी जो है नहीं कॉं आपके जो रिसाइकलिंग थी में टेक्स्टाइल के उनमें भी आज मोमेंटम आ जाएगा कलपातरु प्रोजेक्स जो है बोर्ड में मीटिंग ने अप्रूफ किया है कि हजार करोड तक कंपनी रेस कर सकते हैं क्यों क्योंकि एंटीपीसी भी रखें फोकस में क्योंकि और आखिर में Aegis Logistics भी रखेंगा नजर में यहाँ पे बोर्ड ने उनकी जो material subsidiary है Aegis Wopak Terminal उनकी IPO की 4000 करोड की approval भी आ गई है तो देखें तीन IPO related news लो तो आज ही देखने में मिलना हमरे खबरवाले शहज में बिल्कुल तो IPO related stocks पर आज नजर रहेगी स्विगी के IPO के चलते जुमैटो और इसी के साथ Prestige States Aegis Logistics जैसे कई सारे stocks फोकस में रहेंगे शरत शुक्रिया पूरी details के साथ हमारे साथ चिड़ने के लिए ब्रोकरिज reports के दम पर कौन से stocks फोकस में रहेंगे वो बताने के लिए अब हमारे साथ वरुन स्टूडियो में मौझूद है वरुन गुड मॉर्निंग बताए ब्रोकर जिसके दम पर कॉंसे स्टॉक्स में रहेंगे अपको और सभी को शुरुबात करूंगा सनफामा के साथ क्योंकि यहां पर प्राइस सागेट बढ़ाए गए हैं अच्छे नत क्या है बेसिकली अगर आप देखेंगे तो उनको वॉल्यूम के काफी अच्छे लगे हैं इसके लिए प्राइस सागेट बढ़ाया है बीपी सेल पे नमुरा की रिपोर्ट है खईदारी के सला प्राइस से बढ़ाके तीन सो असी का क्या है नतिज़ों के बाद लेकिन भार सीजन के अगर आप लिटेल डिमांड देखेंगे तो इनिशली जो थोड़ी बहुत कमी देखने मिली थी अब अगर आप देखेंगे तो टू विलर में आट परसंट के आसपास की ग्रोध देखने मिल रही है और पैसेंजर वहिकल में करीब-करीब फ्लैट ग्रोध देखन नॉमुरा 240 के प्राइस आगे दे रहा है और सीटी ने भी एक पॉजिटिव कैटलिस शुरू किया है 90 डेज का इसका अमनी पर इनको लगता है कि निम स्टेडी थे फी इंकम जो है अच्छी थी एसेट कॉलिटी भी अच्छी थी ओवराल ग्रोध एडवांसस में अच्छी लेकिन आगे अच्छा खासा सुधार हो सकता है और नए मैनेजमेंट ने टेक और किया है उसका भी फायदा मिलेगा बिलकुल तो कई सारे स्टॉक्स नतीजों और ब्रोकरज रिपोर्स के दमपर आज फोकस में रहेंगे वरुन शुक्रिया पूरी रीटेल के साथ हमारे सा बाविक शुक्रिया समय निकालकर एटीनाव स्वदेश के साथ चुड़ने के लिए और सबसे पहले सोने चांदी पर ही अपनी राइ दीजिए धंतेरस का अत्योहार है सोने और चांदी पर क्या रंणीती बनानी चाहिए तो सोने और चांदी बिए और चांदी बे भी मुझे लग रहेगा तो फोड़ा भी डिप मिलता है आराँ निटी सेवनेटी सेवनेट के टारगेट के लिए बाई कर सकते है तो सोने और चांदी दोनों पर खरिदारी की राइ लेकिन इसके अलावा बेस मेटल्स और ब्रेंट क्रूड यहां पर क्या रंणीती बनानी चाहिए कर सकते है फिक्टी सेवनेट के टारगेट के लिए और कॉपर में भी मुझे लग रहा है कि अभी भी ट्रेंड जो है वो फोड़ा वी के डॉलर इंडेक्स रॉंग हो रहे है तो कॉपर में भी बेचके चल सकते है रहां। एक खर्टीट, एक खर्टीटू के टागेट के लिए बिल्गुल तो कॉपर और क्रूर दोनों पर बिक्वाली की राय भाविक शुक्रिया समय निकाल कर एटीनाव स्वदेश के साथ चुड़ने के लिए लेकिन इतना ही समय था हमारे पास इस शो पर